कहानी की शुरुआत में हमें एक डॉक्टर को दिखाया जाता है जिसका नाम डॉक्टर फ्रैंकनस्टाइन होता है और यहाँ पर ये एक बॉडी के पार्ट को जोड़कर उस पर एक्सपेरिमेंट करने वाले होते हैं और ऐसा करके वो उस बॉडी को जिंदा करने वाले थे। लेकिन यहाँ पर ये डॉक्टर अपने ही बनाए गए क्रिएचर से डरने लगता है। तब वो डर के मारे उसे एक नदी में फेंक आता है, लेकिन वो क्रिएचर कैसे भी करके बच जाता है और वो क्रिएचर अपना बदला लेने के लिए डॉक्टर फ्रैंकनस्टाइन के घर पर पहुंचने लगता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो बहुत ही गुस्से में होता है और यहाँ पर वो डॉक्टर की नई वाइफ को मार देता है और वहाँ से भाग निकलता है। अब डॉक्टर भी उस क्रिएचर का पीछा करने लगता है और वहाँ पर बहुत सर्दी पड़ रही होती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि उस क्रिएचर को बिल्कुल भी ठंड नहीं लग रही होती है, लेकिन डॉक्टर उसके पीछे जाते जाते खुद को ठंड के मारा बचा नहीं पाता और उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। तब वो क्रिएचर डॉक्टर को वहाँ से उठा ले जाता है और उसी के फैमिली के साथ उसके कब्रिस्तान में ले जाकर दफना देता है। और इसी दौरान यहाँ पर तीन और शैतान आ जाते हैं और वो उससे कहते हैं कि तुम्हें हमारे साथ चलना होगा। अब वहाँ पर वो क्रिएचर इनसे लड़ने लगता है। तब वो शैतान मिलकर उसका गला दबाने लगते हैं। तभी क्रिएचर वहाँ पर एक बड़े क्रॉस के निशान को उठाकर शैतान के पेट में घुसा देता है, जिसकी वजह से वो शैतान लावा की तरह फूट जाता है। तभी वहाँ पर दो क्रिएचर और आ जाते हैं जो कि गोरगल्स फ्रेम के होते हैं। तब ये दोनों मिलकर उन शैतानों से फाइट करके उन्हें हरा देते हैं और अपने इंसानी रूप में आकर वो पहले वाले क्रिएचर को देखने लगते हैं कि किसी शैतान ने इंसान को कैसे मार दिया। और उसी के पास उस डॉक्टर की बुक भी मिलती है जिसपे शैतानों के बारे में लिखा होता है, जिससे उसे पता चलता है कि डॉक्टर फ्रैंकनस्टाइन की वजह से ही शैतान इस दुनिया में इंटर हो गए हैं। अब ये दोनों यहाँ से उसे उठाकर अपनी रानी के पास लेकर जाते हैं और जब उसकी आंख खुलती है तो वो खुद को गॉर्गल्स की कैद में पाता है। इसी दौरान गॉर्गल्स की रानी भी उसके सामने आ जाती है। तब यहाँ पर रानी को उस बुक से पता चलता है कि ये शैतान फ्रैंकनस्टाइन के द्वारा बनाया गया है। अब वो उसे आजाद करके रानी उसे एडम नाम देती है। अब यहाँ पर वो उसे गॉर्गल की टीम में आने के लिए कहने लगती है, लेकिन यहाँ पर एडम ऐसा करने से मना कर देता है। तब यहाँ पर रानी एडम को बताती है कि शैतानी शक्तियाँ काफी बढ़ चुकी हैं, जिसकी वजह से इंसानों पर बहुत खतरा मंडरा रहा है। अब यहाँ पर हम जानते हैं कि एडम को इंसानों से कोई भी हमदर्दी नहीं होती है, क्योंकि एक इंसानी डॉक्टर ने ही उसे मारने की कोशिश की थी, इसी वजह से वो वहाँ से जाने लगता है। तब रानी उसे रोककर उसे सेफ्टी के लिए उसे हथियार साथ में ले जाने के लिए कहने लगती है और जब वो हथियार लेने के लिए जाता है तब उसे पता चलता है कि जिस हथियार पर गॉर्गल्स का निशान छपा होगा उससे वो किसी भी शैतान को मार सकता है। अब देखते हैं कि एडम अपने साथ कुछ हथियार लेकर वहाँ से निकल पड़ता है। अब हम देखते हैं कि एडम शैतानों से लड़ते भिड़ते पूरे 200 साल गुजार लेता है। अब सब कुछ बदल चुका होता है। फिर उसे पता चलता है कि पूरे शहर में अब शैतानों का कब्जा हो चुका है और वो शैतानों को ढूंढता हुआ एक क्लब में पहुंच जाता है। अब वहां पर उसे कुछ शैतान मिल जाते हैं जिनका वो पीछा करने लगता है। तभी उसके सामने दो शैतान और आ जाते हैं और एडम पर अटैक कर देते हैं। तब यहाँ पर एडम उनसे फाइट करके उन्हें जान से मार देता है। अब ऐसा देखकर एक शैतान डर के मारे वहां से भागने लगता है। तब एडम उसका पीछा करने लगता है, लेकिन इसी दौरान वहां पर गोगल्स आकर उसे उठा ले जाते हैं। तब वो शैतान अपने बॉस के पास जाकर उन्हें बताता है, गोरगल्स की तरह लड़ने वाला एक आदमी भी है जिसने बड़ी फुर्ती के साथ हमारे आदमियों को मार डाला। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि वो शैतानों का किंग एक आम इंसान की तरह ही इंसानों के साथ रह रहा होता है और वहाँ के सारे लोग उसे एक बड़ा बिजनेसमैन समझते थे। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो अपने लैब में एक एक्सपेरिमेंट भी करवा रहा होता है कि मरे हुए इंसानों को कैसे जिंदा कर सकें, जैसे बिल्कुल डॉक्टर फ्रैंकनस्टाइन ने किया था। अब शैतानों के किंग को पता चल जाता है कि एडम कौन है और वो अपने शैतानों को आदेश देता है कि गॉर्गल्स पर अटैक करके एडम को यहाँ पर लेकर आओ।
क्योंकि उसे देखना था कि आखिर फ्रैंकनस्टाइन ने एडम को जिंदा कैसे किया। अब हम देखते हैं कि शैतानों की एक बहुत बड़ी सेना गोरगल्स पर अटैक करना शुरू कर देती है और इसी दौरान तब गोरगल्स भी उन पर अटैक करना शुरू कर देते हैं। अब यहाँ पर दोनों टीमों में बहुत जबरदस्त फाइट होना शुरू हो जाती है, जिसमें दोनों लोगों का काफी नुकसान हो जाता है। अब हम देखते हैं कि शैतान बहुत बड़ी तादादों में वहाँ पर पहुंच जाते हैं और इसी दौरान यहाँ पर क्वीन के दो खास मेंबर भी मारे जाते हैं। अब एडम भी गोरगल्स की टीम की तरफ से उनसे लड़ने लगता है। दूसरी तरफ रानी को अकेला देखकर शैतान उसे उठा ले जाते हैं। तब एडम यहाँ पर एक शैतान को पकड़कर पूछता कि आखिर तुम चाहते क्या हो। तब वो शैतान उसे बताता है कि हमारे बॉस को सिर्फ तुम चाहिए और ऐसा सुनते ही एडम उसे मार डालता है। वो सारे शैतान वापस जाने लगते हैं। अब यहाँ पर बचे हुए गोरगल्स शैतानों को खत्म कर रहे होते हैं। इसी दौरान रानी के सैनिकों को पता चलता है कि शैतान उनके रानी को उठा ले जा चुके हैं और उनका एडम भी कहीं पर नहीं दिख रहा। अब वो उस बुक को लेकर एक थिएटर में पहुंच जाते हैं और एडम भी थिएटर के अंदर ही छुपा होता है, क्योंकि एडम को शैतान ने मरने से पहले सब कुछ सच सच बता दिया होता है। अब जैसे ही शैतान एडम को देखता है वो रानी को मारने की कोशिश करता है, लेकिन गोरगल्स उसे डॉक्टर फ्रैंकनस्टाइन की बुक दिखाकर रोक लेते हैं। लेकिन रानी उसे वो बुक उन्हें देने को मना कर देती है, लेकिन वो उस बुक को वहीं पर रख देता है और वो अपनी रानी को बचा लेता है। अब शैतान उस बुक को लेकर वहां से भागने लगता है, लेकिन इसी दौरान एडम वहां पर आ जाता है। वहां पर और भी शैतान आ जाते हैं जो कि एडम को रोकने लगते हैं। अब यहाँ पर एडम उनसे फाइट करके उन्हें खत्म करने लगता है, लेकिन इसी दौरान वो शैतान वहां से बुक लेकर भाग निकलता है और अपने बॉस को ले जाकर दे देता है। तब उनका बॉस ले जाकर अपनी बुक को साइंटिस्ट को देता है और उसे उस बुक को पढ़ने के लिए कहता है और उसे जानने के लिए कहता है कि आखिर कैसे हम मरे हुए इंसान को जिंदा कर सकते हैं। लेकिन इसी दौरान एडम भी वहां आकर एक सेल में घुस जाता है और वहां पर उसे दिखाई देता है कि बहुत सारी डेड बॉडीज लटकी हुई हैं, जो कि शैतानों का राजा उन पर एक्सपेरिमेंट करने वाला होता है। अब एडम वहीं पर होता है और वो इस लेडी साइंटिस्ट को वो बुक पढ़ते हुए देखता है, लेकिन इसी दौरान एडम ऊपर से कूद कर कांच तोड़ते हुए नीचे आ जाता है और उस साइंटिस्ट अपनी बुक को वापस ले लेता है। लेकिन इसी दौरान वहां पर बहुत सारे सिक्योरिटी गार्ड भी आने लगते हैं और वहीं पर सारे शैतानों का बॉस भी आ जाता है। अब यहाँ पर वो एडम को समझाता है कि मैं बस एक बिजनेसमैन हूँ और हम तुम्हारी तरह लोगों को पावरफुल बनाना चाहते हैं और इसमें तुम हमारी मदद भी करोगे। लेकिन इसी दौरान एडम उनकी आंखों में देखकर जान जाता है कि वो कोई बिजनेसमैन नहीं बल्कि शैतानों का राजा है। अब एडम उनसे बचने के लिए विंडो से छलांग लगा देता है और वहां से भाग निकलता है। अब यहाँ इनके पास वो लेडी साइंटिस्ट भी आती है जिसे ये नहीं पता होता कि मैं एक शैतानों के लिए काम कर रही हूँ और अब उसे पता चलने के बाद वो काफी डर चुकी होती है। अब ये लोग उस साइंटिस्ट को घर भेज देते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि उस साइंटिस्ट ने उस किताब के बारे में काफी रिसर्च की होती है और एडम उसके पीछे जरूर आएगा और वो अपने एक शैतान को उस डॉक्टर के पीछे भी भेज देते हैं। लेकिन यहाँ पर इस साइंटिस्ट को पता चल जाता है कि कोई इसका पीछा कर रहा है। अब वो भागने लगती है, तभी एडम उसके पास आता है और उसे अपने साथ लेकर जाने लगता है और यहाँ पर वो साइंटिस्ट को गोरगल्स और शैतानों के बारे में बता देता है कि जिसे तुम बिजनेसमैन समझ रही हो वो कोई बिजनेसमैन नहीं है बल्कि वो शैतानों का किंग है। अब यहाँ पर लेडी साइंटिस्ट को उनकी बातों पर यकीन नहीं आता, लेकिन इसी दौरान शैतानों का एक आदमी आकर वहाँ पर अपना असली रूप दिखा देता है और यहाँ पर इन दोनों में फाइट भी शुरू हो जाती है। अब लेडी साइंटिस्ट ऐसा देखकर सब कुछ समझ जाती है। तब वो शैतान एडम को पकड़कर कहता है कि अपने साथियों को भी हम तुम्हारी तरह ही बनाना चाहते हैं क्योंकि तुम्हारे अंदर आत्मा ही नहीं है। अब वो यहाँ पर एडम की बुक लेकर उसे मारने वाला होता है क्योंकि उसे फ्रैंकनस्टाइन की बुक मिल चुकी होती है जिसकी मदद से वो एडम जैसे लोग बहुतों बना सकता है। लेकिन इसी दौरान लेडी साइंटिस्ट आकर उसे एडम को मारने से रोकने लगती है। वो कहती है कि हमें रिसर्च करने के लिए इस आदमी की जरूरत पड़ेगी। लेकिन इसी दौरान एडम अपने पास से खंजर निकालकर शैतान के सीने में घुसा देता है और वो वहीं पर जलकर राख हो जाता है। अब हम देखते हैं कि ये दोनों बुक को लेकर एक जगह पर पहुंच जाते हैं अब यहाँ पर वो लेडी साइंटिस्ट उसका ट्रीटमेंट कर रही होती है। अब यहाँ पर एडम उसे बताता है कि हमें शैतानों के किंग को रोकना होगा, क्योंकि वो शैतानों की एक बहुत बड़ी सेना बनाना चाहता है। अब यहाँ पर एडम लेडी साइंटिस्ट को बचाने के लिए उसे गॉर्गल के पास ले जाना चाहता है। अब हम देखते हैं कि एडम सो जाता है और यहाँ पर वो लेडी साइंटिस्ट उस बुक को पूरी रात पढ़ रही होती है। अब सुबह जब एडम उठता है तो वो उससे डॉक्टर के बारे में पूछने लगती है कि वो कहाँ गए और उनकी वाइफ को किसने मारा था। तब यहाँ पर एडम उसे सारी बातें सच सच बता देता है। वो यहाँ पर बताता है कि मैं डॉक्टर फ्रैंकस्टाइन को भी मार देता, लेकिन उनकी मौत खुद ही सर्दी लग जाने की वजह से हो गई। अब इसी दौरान लेडी साइंटिस्ट को उसके साथी का फोन आता है। अब वो उससे मिलने के लिए जाती है और वहाँ पहुंचकर वो देखती है कि उन शैतानों ने उसके साथी को कैद कर रखा है और ये लोग अब उसे भी पकड़ लेते हैं। अब दूसरी तरफ हम एडम को देखते हैं जो कि रानी के पास जाकर बताता है कि शैतानों के किंग ने एक बहुत ही बड़ी शैतानी सेना तैयार कर रखी है और उन सबको वो उस बुक की मदद से जिंदा करना चाहता है। अब यहाँ पर एडम उससे कहता है कि मैं उसे कुछ भी करके रोकूंगा। तब यहाँ पर वो क्वीन कहती है कि आखिर तुम उसे कैसे रोक सकते हो। तब एडम कहता है कि मैं अकेला नहीं हूँ, मुझे एक साइंटिस्ट को भी बचाना है। वो कहता है कि मुझे डर है कि कहीं उस साइंटिस्ट से वो लोग सारे मुर्दों को जिंदा ना करवा लें। और इतना कहकर वो वहाँ से जाने लगता है। और इसी दौरान रानी उसके पीछे अपना एक खास आदमी भी भेजने लगती है और कहती है कि उससे वो बुक लेकर उसे जान से मार दो और हमें एडम की कोई भी जरूरत नहीं है। अब वो एडम के पीछे जाता है और एडम पर अटैक कर देता है, लेकिन यहाँ पर एडम उसे ही उसके वेपन से खत्म कर देता है और उस बुक को भी जला देता है, क्योंकि यहाँ पर सारे फसाद की जड़ यही बुक ही होती है। अब एडम उस लेडी साइंटिस्ट के पास जाता है और वहाँ पर उसे गिरा पड़ा अपना खंजर मिलता है जो उसने लेडी साइंटिस्ट को दिया था। और ऐसा देखकर वो समझ जाता है कि शैतानों ने उसे पकड़ रखा है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि शैतानों का किंग एक साइंटिस्ट को जान से मार देता है। अब यहाँ पर वो लेडी साइंटिस्ट से कहता है कि अगर तुम्हें इस साइंटिस्ट को जिंदा करना है तो तुम्हें मुर्दों को जिंदा करना सीखना होगा। अब यहाँ पर लेडी साइंटिस्ट उस डॉक्टर पर एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर देती है, लेकिन यहाँ पर उन सारे शैतानों ने उन सारी डेड बॉडीज को उसी एक्सपेरिमेंट से जोड़ रखी होती है ताकि उसके एक बॉडी जिंदा करने से सारी डेड बॉडीज जिंदा हो जाएं। अब दूसरी तरफ रानी को पता चलता है कि एडम ने उसके खास आदमी को मार दिया है, जिसकी वजह से रानी काफी गुस्से में आ जाती है और वो अपने सैनिकों को एडम को फिर से मारने के लिए भेजने लगती है। अब वो एडम को ढूंढकर वापस रानी के पास जाते हैं और बताता है कि हमें एडम का पता चल चुका है। अब रानी अपने गॉर्गल्स के साथ उसे मारने के लिए निकल पड़ती है। अब गॉर्गल्स उस पर अटैक करने लगते हैं और वहां से एडम कैसे भी करके भागने लगता है। इसी दौरान एक गॉर्गल्स उसे पकड़ लेता है, जिसे पकड़कर वो उस लैब से बाहर आकर गिर जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर शैतान को भी पता चल जाता है कि एडम यहाँ पर आ चुका है। अब वो एडम को मारने के लिए वो भी बहुत सारे गार्ड्स को भेज देता है। अब यहाँ पर एडम और शैतानों के बीच काफी फाइट शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर एडम एक एक करके उन सबको मारने लगता है। अब यहाँ पर रानी भी ये सब कुछ देख रही होती है और इसी दौरान यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा शैतान उसे लड़ने के लिए आ जाता है। अब यहाँ पर ऐसा देखकर गोरगल्स भी एडम की मदद करने लगते हैं। अब हम देखते हैं कि एडम वहाँ के बॉस के पास जाने लगता है। इधर दूसरी तरफ रानी अपने दो साथियों के साथ डेड बॉडीज के पास पहुंच जाती है और यहाँ पर उसे दिखाई देता है कि डेड बॉडी बहुत जल्द जिंदा होने वाली होती है और इसी दौरान वो अपने गोरगल्स को सारी डेड बॉडीज को खत्म करने के लिए कहने लगती है। उधर शैतानों का किंग एडम पर अटैक करने लगता है और इसी दौरान वो अपने असली रूप में आ जाता है और एडम को गर्दन से पकड़कर उसके अंदर आत्मा डालने की कोशिश करने लगता है। लेकिन यहाँ पर एडम अपनी आत्मा को खुद ही बना सकता है, जिसकी वजह से उस पर दूसरी आत्मा का कोई भी असर नहीं होता। और इसी दौरान एडम उसकी बॉडी पर गोरगल्स का निशान बना देता है, जिसकी वजह से उनका बॉस ही खत्म हो जाता है। और दूसरी तरफ रानी पूरी बिल्डिंग को ही खत्म कर देती है। तभी हम देखते हैं कि उनकी रानी उन दोनों को बचाकर वापस वो अपनी जगह पर लेकर आ जाती है और यहाँ पर वो एडम को भी माफ कर देती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एडम डिसाइड करता है कि वो अब सिर्फ इंसानों को ही बचाएगा और इसी को दिखाते हुए ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है।